ओवैसी में जिन्ना की आत्मा घुस गई है। संसद में घुसपैठ पर Giriraj Singh ने लगाया विपक्ष पर हिंदू मुस्लिम करने का आरोप। संसद की सुरक्षा उल्लंघन को लेकर एआईएमआईएम प्रमुख असदुद्दीन ओवैसी ने सरकार पर तीखा प्रहार किया है, जिस पर कटाक्ष करते हुए केंद्रीय मंत्री Giriraj Singh ने कहा कि ओवैसी जिन्ना की विचारधारा से प्रभावित है। पत्रकारों से बात करते हुए शनिवार को Giriraj Singh ने ओवैसी पर इल्जाम लगाया कि उन्हें केवल मुसलमान ही दिखाई देते हैं। इतना ही नहीं, केंद्रीय मंत्री ने संसद की सुरक्षा को लेकर विपक्ष पर राजनीति करने का भी आरोप लगाया है। पत्रकारों से बातचीत में Giriraj Singh ने कहा कि ओवैसी में जिन्ना की आत्मा घुस गई है, यही कारण है कि उन्हें केवल मुसलमान दिखाई देते हैं और वे अपराधियों में भी हिंदू मुस्लिम एंगल ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं। केंद्रीय मंत्री ने विपक्ष पर राजनीति करने का आरोप लगाया। उन्होंने कहा कि सुरक्षा के सामने आस्था, जाति और धर्म कोई मायने नहीं रखता है। केंद्रीय मंत्री Giriraj Singh ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सरकार में आतंकवादियों का सलूक आतंकवादियों जैसा ही किया जाता है। उन्होंने कहा, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सरकार में आतंकवादियों को उनकी धार्मिक जुड़ाव पर विचार किए बिना आतंकवादी माना जाता है। वे विपक्ष से पूछ रहे हैं कि अगर संसद सुरक्षा उल्लंघन में शामिल लोग मुस्लिम होते तो क्या होता। उन्होंने कहा कि विपक्ष आतंकवादियों और चरमपंथियों को हिंदू मुस्लिम के चश्मे से देखते हैं। बता दें कि संसद में घुसपैठ को लेकर जेडीयू, एआईएमआईएम और कांग्रेस ने सरकार को आड़े हाथों लेते हुए कहा था कि अगर संसद में घुसपैठ करने वाले मुस्लिम होते तो स्थिति अलग होती। बता दें कि संसद पर आतंकी हमले की बाईसवीं बरसी पर तेरह दिसंबर को लोकसभा में विजिटर्स गैलरी से दो युवक अचानक नीचे कूद गए। उस समय लोकसभा में भाजपा सांसद खगेन मुर्मू अपनी बात रख रहे थे। युवक सदन की बेंच पर कूदते हुए आगे बढ़ने लगे। इस बीच उन्होंने जूते से निकालकर कुछ स्प्रे किया, जिससे सदन में पीला धुआं फैल गया और इससे पूरे सदन में भगदड़ मच गई। हालांकि दोनों युवकों को सांसदों ने पकड़ लिया और जमकर पिटाई भी की। हालांकि इसको लेकर अलग-अलग विवाद चलते आ रहे हैं, जहां एक तरफ कांग्रेस और राहुल गांधी ने अलग ही आरोप भारतीय जनता पार्टी पर लगाए हैं, तो वहीं विपक्ष पूरी तरह भाजपा सरकार पर हमलावर है और कह रहा है कि इससे अच्छी तो पुरानी संसद ही ठीक थी। वहीं आपको बता दें कि आज ही पत्रकारों से बातचीत करते हुए राहुल गांधी ने भी इसे मुद्दे पर बात करते हुए कहा कि सुरक्षा में सेंध तो है ही है, लेकिन यह भी देखना होगा कि आखिरकार यह क्यों की गई। जो लोग सुरक्षा में सेंध करने आए थे वह लोग क्यों कर रहे थे। इसका सबसे बड़ा कारण बेरोजगारी है और भूखमरी है। सरकार इसकी तरफ ध्यान नहीं दे रही है। वहीं राहुल गांधी के इस बयान के बाद लगातार लोग उनके समर्थन में भी उतर रहे हैं और कह रहे हैं कि कहीं ना कहीं राहुल गांधी ने जो कहा है वो बिल्कुल सही है। और कुछ मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो जो युवक हमलावर थे, जिन्होंने सुरक्षा में सेंधमारी की, उन्होंने भी यही आरोप लगाया है और वो बेरोजगारी से परेशान थे। दोस्तों, आप क्या कहते हैं इस पर अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा।